जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools. दोस्तों आज थोड़े से डिफरेंट टॉपिक पर बात करेंगे, लेकिन साथ ही ये टॉपिक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण भी है। साथ ही दोस्तों यहां पर बात करेंगे कि क्या यूक्रेन RUSSIA CRISIS की वजह से क्रिप्टो के प्राइस पर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ने वाला है, क्या इसकी वजह से क्रिप्टो का प्राइस आने वाले समय में गिरने वाला है, या फिर दोस्तों इसकी वजह से जो क्रिप्टो का प्राइस है वो बढ़ेगा आने वाले समय में, क्या नाटो ने जानबूझकर यह युद्ध करवाया। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसका जवाब आपको इस, इस, इस आ, वीडियो में मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्या ये युद्ध WORLD WAR में कन्वर्ट हो सकता है, क्योंकि दोस्तों पहले भी ऐसा देखा गया था world war first and world war second की जगह पर, जब दोस्तों एक पर्टिकुलर युद्ध पांच छह सात महीने तक चल चलता रहा था एक दो तीन देशों के बीच, उसके बाद धीरे धीरे पूरी दुनिया उस युद्ध के चपेट में आ चुकी थी। तो दोस्तों क्या ऐसा संकट भी कुछ समय पर मंडरा सकता है, सभी के बारे में यहां पर बात करेंगे, जो कि हम सभी को समझ लेना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल यह है कि क्या इस युद्ध में RUSSIA की भारी गलती है या इस युद्ध में यूक्रेन की भारी गलती है, या फिर दोस्तों सबसे बड़ा जो विलन है इस युद्ध में वो हमें सामने कोई और दिख रहा है लेकिन पीछे से कोई और है। इसका जवाब भी आपको यहां पर मिल जाएगा। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ ही उसके पास वाला बेल बटन भी प्रेस कर ले ताकि डेली बेसिस पर लेटेस्ट cryptocurrencies का अपडेट एंड बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट यहां पर हम आपको देते रहे। अब दोस्तों सबसे पहला सवाल यहां पर यह उठता है कि अगर इस युद्ध के बारे में पूरी डिटेल आपको जानना है कि दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी महाशक्तियां जो हैं उनका पतन कैसे हुआ और दोस्तों ये दो महाशक्तियां एक दूसरे को कैसे दबाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में एक WORLD WAR का खतरा यहां पर मंडरा रहा है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, दुनिया की दो बड़ी महाशक्तियां जो हैं इनमें एक तो है सोवियत यूनियन, खासतौर से 1917 से उन्नीस सौ नाइन, 1991 तक यानी 1991 तक सोवियत यूनियन, यूनियन जो है दुनिया की एक बहुत ही बड़ी महाशक्ति थी। अभी भी दोस्तों बहुत बड़ी शक्ति है, क्योंकि RUSSIA की जो फोर्स है वो दुनिया में नंबर दो की सबसे बड़ी शक्ति मानी जाती है आज की डेट में भी। अब जो दोस्तों सोवियत यूनियन था ये 1917 से 1991 तक ही चल पाया और इसमें जो कंट्रीज थे वो 15 कंट्रीज शामिल थे, जिनका नाम था Armenia, Azerbaijan, Belarus, Estonia, Georgia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Latvia, Lithuania, Moldova, Russia, Tajikistan, Turkmenistan, Ukraine and Uzbekistan. और इनमें जो सबसे महत्वपूर्ण जो कंट्रीज थे वो दोस्तों RUSSIA, यहां पर आप देख सकते हैं बेलारूस और दोस्तों यूक्रेन का इसमें एक बड़ा हिस्सा यहां पर आता है। अब 1991 में बहुत लंबी कोल्ड वार के बीच और इसमें दोस्तों जो पश्चिमी देश हैं यानी दोस्तों अमेरिका वगैरह जो है उनकी भी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही थी इस सोवियत यूनियन को तोड़ने में। लेकिन दोस्तों कुल मिलाकर ये डिजोल्व हो गया था 1991 में, जिसके बाद दोस्तों यहां पर RUSSIA पड़ गया था अकेला। लेकिन दोस्तों उसके बावजूद भी ये छोटे आसपास के जो कंट्रीज हैं जो सोवियत यूनियन में शामिल थे कहीं ना कहीं RUSSIA की बॉर्डर से सटे हुए हैं और ये कहीं ना कहीं RUSSIA को ही सपोर्ट करते आ रहे थे। अब दोस्तों 1991 से लेकर 2014 तक सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन 2014 में क्या हुआ उसके बारे में मैं यहां पर आपको बताऊंगा। लेकिन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी जो शक्ति उभर कर सामने आई वो है दोस्तों नाटो। नाटो की स्थापना जो हुई है वो उन्नीस सौ उनचास में हुई थी, सेकेंड WORLD WAR के बाद, सेकेंड WORLD WAR के बाद हुई थी। और कहीं ना कहीं जिस तरह से सोवियत यूनियन अपना 15 देशों का बना हुआ था, उसी तर्ज पर इन्होंने 1949 में ये बनाना शुरू करा था, क्योंकि पश्चिमी देश जो अमेरिका है वो अपना दबदबा कायम करना र-, कर, करके रखना चाहता था पूरी दुनिया पर, जिसकी वजह से धीरे धीरे उसने क्या किया, अपनी एक विस्तारवादी योजना अपनाई। और इस विस्तारवादी योजना में इन्होंने कुछ यूनाइटेड स्टेट्स ने एक यहां पर अपना दिमाग चलाया और उन्नीस सौ उनचास में स्थापना कर दी नाटो की। नाटो की फुल फॉर्म यहां पर ऊपर आप देख सकते हैं, नाटो की फुल फॉर्म जो है ये नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है। और इसमें स्टार्टिंग में सिर्फ 12 कंट्रीज थे। स्टार्टिंग में जो, में जो 1949 में आए थे United States, States and United Kingdom इनमें मुख्य थे। इसका, इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं Portugal, Norway, Netherland, Luxembourg, Italy, Belgium, Canada, Denmark, France, Germany, Iceland. 1949 में ये 12 कंट्रीज थे। उसके बाद इन्होंने धीरे धीरे बढ़ाकर इन कंट्रीज की संख्या आप 30 कर ली है। बहुत सारे लोग आपको बता रहे होंगे कि 28 कंट्री है नाटो में, लेकिन इस समय पर नाटो में 28 कंट्री नहीं है। इस समय पर नाटो में 30 कंट्री पूरे हो चुके हैं, जिसमें 28 जो कंट्री हैं वो यूरोपियन कंट्री हैं और 2 जो है वो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज हैं। एक कंट्री तो हाल फिलहाल में 1920 में ही इन्होंने नाटो में इंक्लूड किया है और 1920 में और सॉरी 2020 में ही इंक्लूड किया है और 2020 में जो इंक्लूड किया है उसका नाम है नॉर्थ मार्सिडोना। इसके अलावा एक कंट्री जो इंक्लूड किया था वो 2017 में किया था और इस तरह से लगातार बढ़ा रहे हैं। अब दोस्तों 31वां कंट्री जो ये अपना इंक्लूड करना चाहते थे नाटो में, उस कंट्री का नाम है यूक्रेन, जिस पर इस समय पर दोस्तों संकट मंडरा रहा है क्योंकि यूक्रेन RUSSIA ने अटैक कर दिया। अब ये अटैक क्यों करा और इसके पीछे सबसे बड़ा विलन कौन है, चलिए इसके बारे में यहां पर बात करते हैं। सबसे पहले तो आपने यहां पर देख ही लिया होगा, ये RUSSIA है। RUSSIA का क्षेत्रफल तो बहुत बड़ा है, इसके आसपास ये जो 15 सोवियत यूनियन के कंट्रीज थे ये हैं, यहाँ पर कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, टर्कमेनिस्तान, यहाँ पर आप देख सकते हैं तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर यहाँ पर चाइना आ जाता है और दोस्तों यहाँ पर अफगानिस्तान आ जाता है, टर्कमेनिस्तान के बाद यहाँ पाकिस्तान आ जाता है और दोस्तों यहाँ पर इंडिया आ जाता है थोड़ा सा इधर की तरफ में। और दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे यहाँ पर यूक्रेन का क्षेत्रफल भी काफी बड़ा है और यूक्रेन जो है RUSSIA से सटा हुआ एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण कंट्री भी माना जाता है, काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी है। अब दोस्तों 1991 में जब डिजोल्यूशन हुआ यानी पतन हुआ सोवियत यूनियन का, उसके बाद 2014 तक सब अपना ठीक ठाक चल रहा, चलता रहा। इनमें से बाकी की जो पन-, प-, 15 कंट्रीज थे छोटे मोटे RUSSIA से सटे हुए, इनमें से किसी कंट्रीज ने भी कुछ भी नहीं किया और दोस्तों ये RUSSIA के साथ अपने अच्छे संबंध बनाकर चलते रहे। लेकिन दोस्तों यूक्रेन में क्या हुआ, यूक्रेन ने 2014 में थोड़ी सी गड़बड़ कर दी, क्योंकि यहाँ पर जो लीडर्स थे उन्होंने दोस्तों 2014 में ही मुद्दा उठाया था कि वो नाटो में जाना चाहते थे। इसके बाद क्या हुआ, सोवियत यूनियन ने यहां पर एक छोटा सा अटैक किया, जिसकी वजह से इसमें जो क्रीमिया वगैरह एनेक्सिस बाय RUSSIA इन 2014, जो क्रीमिया मुख्य यहां पर आप देख सकते हैं लगभग इस जगह पर आता है, वो उस पर RUSSIA ने अपना कब्जा यहां पर कर लिया। उसके बाद 2014 से अगर आप देखेंगे 2020-21 तक सब कुछ ठीक रहा छह से सात साल में। लेकिन दोस्तों उसके बाद जब यहाँ पर सत्ता आई और दोस्तों यहाँ पर आपको पता ही है आज की डेट में जो यहाँ का प्रेसिडेंट है इसने धीरे धीरे नाटो के कंट्रीज से अपनी जो बातचीत जारी रखी। उधर नाटो के जो कंट्रीज हैं पीछे से अमेरिका जो है वो इसे उकसाता रहा, क्योंकि दोस्तों इस चीज़ का अमेरिका को बहुत ज़्यादा फायदा होना हो, होने वाला था। और लगातार नाटो के जो कंट्रीज हैं सारे के सारे कंट्रीज मिलकर, जो जर्मनी है, अमेरिका है, खासतौर से यूनाइटेड किंगडम है, खासतौर से अमेरिका, वो यूक्रेन को लगातार ये बात बोलता रहा कि नहीं तुम हमारे अंदर आओ, इससे क्या होगा कि हमारी पावर बढ़ जाएगी। क्योंकि नाटो ने देखिए अमेरिका की विस्तारवादी नीति रही है और अमेरिका को फायदा यह है कि जितने भी कंट्रीज, ये सारे के सारे कंट्रीज जो नाटो में इसने इंक्लूड किए, इससे अमेरिका की पावर बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका की अपने आप में तो पावर बहुत ज़्यादा है ही, यानी इसकी खुद की जो फोर्स है वो तो बहुत ज़्यादा है ही, इसे इन सारे के सारे कंट्रीज का समर्थन भी प्राप्त है। यानी दोस्तों अगर धोखे से भी कोई कंट्री मिलकर यूनाइटेड स्टेट्स पर आक्रमण करता है तो अपनी फौजें इन सारी कंट्रीज में अमेरिका उतार सकता है और इन सारी की सारी कंट्रीज की जो फौजें हैं उन सभी का यूज भी यूनाइटेड स्टेट्स अपनी तरफ से युद्ध में करवा सकता है। यानी दोस्तों इस तरह से यूनाइटेड स्टेट्स एक बहुत ही मजबूत राज्य बना बना, बना हुआ है। अब इसी विस्तारवादी नीति को देखते हुए हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि चाइना भी धीरे धीरे यही कोशिश कर रहा है कि कुछ छोटे छोटे देशों को अपनी तरफ मिलाए और उनसे बहुत ही अच्छे संबंध स्थापित करे। हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि नेपाल को अपनी तरफ मिलाने की कोशिश कर रहा था, भूटान को अपनी तरफ मिटाने मिलाने की कोशिश कर रहा है, तिब्बत को तो उसने पहले ही कब्जा लिया, पाकिस्तान के साथ बहुत मधुर संबंध रखने की स्थापना कर रहा है। यानी चाइना भी धीरे धीरे उसी तरफ जा रहा है जिस तरह से नाटो जा रहा है और जिस तरह से एक समय पर सोवियत यूनियन हुआ करता था। लेकिन दोस्तों यहां पर यूक्रेन को लगातार नाटो की कंट्रीज यानी खासतौर से अमेरिका यहां पर जो यूक्रेन को है वो चढ़ाता रहा कि नहीं आप हमारे अंदर आइए, आप हमें सम्मिलित हो जाइए, आपकी पावर यहां पर बहुत ज्यादा बढ़ गई और तरह तरह के लालच यहां पर यूक्रेन को देते रहे और साथ भी यही कहते रहे कि अगर किसी वजह से RUSSIA आप पर अटैक करता भी है तो हम आपका खुलकर साथ देंगे और RUSSIA आपको कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। अब दोस्तों यूक्रेन आ गया इन तीस देशों के चक्कर में, यानी नाटो के चक्कर में, और यूक्रेन ने सोचा कि अगर मैं नाटो में सम्मिलित हो जाता हूं तो मैं RUSSIA से भी ज़्यादा यहां पर पावरफुल हो जाऊंगा। और RUSSIA के थ्रू खासतौर से क्या होता है, यूक्रेन के थ्रू RUSSIA का आपको को पता ही होगा, मुख्य जो एनर्जी का मुख्य जो इसकी इकोनॉमी है वो किस चीज़ पर टिकी हुई है, तेल पर और गैस के भंडारों पर टिकी हुई है। और ये गैस की जो पाइपलाइन है सारी की सारी ये सारी की सारी ये यूक्रेन से निकलती हुई जाती है दोस्तों जर्मनी, पोलैंड और यूरोपियन कंट्रीज में, जहां पर इसकी गैसें यहाँ पर बिकती हैं। तेल के भंडार बड़े बड़े यहाँ पर यूक्रेन से निकलते हुए यहाँ पर यूक्रेन के रास्ते से जाते हैं। और खासतौर से क्रीमिया का जो रास्ता है जो 2014 में RUSSIA ने कब्जा लिया था, यहां से निकलते हुए भी जाते हैं। तो दोस्तों यहां पर नाटो को एक बात तो साफ पता थी। नाटो को क्या पता था ये देखिए, यहां पर समझिए, बहुत ही अच्छे से समझिए। नाटो को यह पता था कि किसी वजह से यूक्रेन अगर नाटो के साथ आ जाता तो नाटो के साथ आ जाता तो उसका मतलब ये होता है कि यूक्रेन के अंडर ये ये नाटो के कंट्रीज या जो अमेरिका वगैरह हैं वो अपनी फौजें रख सकते हैं। अपनी फौजें रखने के साथ साथ बहुत सारे काम यहाँ पर कर सकते हैं। और साथ ही नाटो ने यूक्रेन को इस चीज़ के लिए भी उकसाया था कि जो यहाँ से जो पाइपलाइन निकल रही है, RUSSIA की जो गैस जाती है, ये भैया बहुत ही छोटा मोटा तुम्हें किराया वगैरह देता है, RUSSIA यूक्रेन से बोला था इन नाटो कंट्रीज़ ने कि RUSSIA से इसका एक बहुत ही बड़ा अमाउंट लीजिए, क्योंकि आपके कंट्रीज से होते हुए ये गैस वगैरह के भंडार जो हैं यूरोपियन कंट्रीज़ में जाते हैं, जिससे RUSSIA को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो दोस्तों इस, इसका अच्छा खासा अमाउंट यूक्रेन ने RUSSIA से मांगा भी था और RUSSIA वो देने के लिए सहमत भी हो चुका था। इसके अलावा यूक्रेन में आज की डेट में जो बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड चीज़ें हैं वो भी RUSSIA ने डेवलप की थी अपना पैसा लगाकर कई बार, और RUSSIA का जो समर्थन था यूक्रेन को बड़े अच्छे से प्राप्त था, यानी एक तरह से RUSSIA और यूक्रेन भाई भाई ही थे। अगर कुछ समय पहले पर आप देखें देखें तो दोस्तों आप कह सकते हैं कि यूक्रेन को RUSSIA ने एक तरह से पाला पोसा भी था, बहुत बड़ा सपोर्ट भी करता था। ऐसा नहीं था कि सपोर्ट नहीं करता था, ऐसा नहीं था कि यूक्रेन को RUSSIA दबा कर रखता, लेकिन उसके बावजूद भी जो लालच होता है वो एक बुरी बला होती है। इसलिए यूक्रेन को एक बड़ा लालच दिया गया नाटो कंट्रीज की तरफ से कि आप हमारे अंदर सम्मिलित हो जाओ, और पूरा विश्वास दिलाया गया यूक्रेन को कि अगर यूक्रेन यानी RUSSIA आपको कुछ बिगाड़ने की कोशिश करता है तो हम सारे के सारे कंट्रीज मिलकर RUSSIA को मारेंगे। लेकिन दोस्तों उसके बाद यूक्रेन यहां पर बड़े उकसाने में आ गया और नाटो में सम्मिलित होने की बात करने लगा। RUSSIA ने यूक्रेन को बहुत ही ज़्यादा समझाया, सालों तक समझाने की कोशिश की, लेकिन यूक्रेन का राष्ट्रपति जो है वो बिल्कुल भी मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। अब यहां पर प्रॉब्लम क्या आ गई, अगर किसी वजह से यूक्रेन नाटो में सम्मिलित हो जाता तो दोस्तों यहां पर RUSSIA जो पूरे का पूरा जो कंट्री है इसकी सिक्योरिटी को एक बहुत ही बड़ा खतरा आ जाता, और सिक्योरिटी के साथ साथ यूक्रेन के अंदर से जितनी भी गैस पाइपलाइंस वगैरह जाती हैं वो भी दोस्तों किसी समय पर ये बंद करवा सकते थे। यानी दोस्तों जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो भी एक तरह से यहां पर RUSSIA की तबाह हो सकती थी अगर यूक्रेन किसी तरह से नाटो में सम्मिलित हो जाता। और इसके साथ साथ यहां पर नाटो कंट्रीज फिर क्या करते, Moldova, Belarus, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan और दोस्तों बाकी जितने कंट्रीज थे, जॉर्जिया, आर्मेनिया, इनमें भी कहीं ना कहीं आने की यहां पर कोशिश करते, जिसकी वजह से RUSSIA आने वाले कुछ सालों में पूरी तरह से टूट सकता था और RUSSIA जो एक बहुत ही ज़्यादा मजबूत कंट्री पहले से था वो कमजोर पड़ सकता था। आज के टाइम में तो वो केवल जब अटैक करा RUSSIA ने यूक्रेन पर तो केवल दिखाने के लिए थोड़े बहुत बैन्स वगैरह RUSSIA पर लगा पा रहे हैं, लेकिन वो भी लंबे समय तक लगा नहीं पाएंगे क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिस पर जो यूरोपियन या नाटो के जो कंट्रीज हैं वो RUSSIA पर ही डिपेंड करते हैं। यानी युद्ध खत्म हो जाएगा, इसके बाद इन कंट्रीज से बातचीत चलेगी RUSSIA की, और ये जितने भी छोटे मोटे बैन्स हैं ये सारे के सारे तो RUSSIA से हट ही जाएंगे। लेकिन दोस्तों एक बात तो यहाँ पर साफ है, अब हम ये तो बात समझ ही गए कि यूक्रेन को ना जाने देना अपने हाथ से, ये तो RUSSIA की मजबूरी थी, तो RUSSIA को तो यहाँ पर अटैक करना ही पड़ता अगर यूक्रेन यहाँ पर नहीं मान रहा था। लेकिन सवाल यहां पर यह उठता है कि यूक्रेन को इतनी बड़ी मात्रा में अगर उकसाया गया और उसके बाद जब यूक्रेन पर अटैक हुआ, देखिए दोस्तों ये जो तस्वीरें हैं, खासतौर से जब युद्ध होता है तो किसी कंट्रीज में जो सिटीजन्स रह रहे होते हैं, भले ही डायरेक्ट उन पर गोले ना दाबे जाएं, लेकिन दोस्तों इन लोगों की जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाती है, क्योंकि लोगों के घर बाहर छूट चुके होते हैं, लोगों के आपस में जो रिलेटिव्स हैं वो रिल बिल चुके होते हैं। यानी आपको पता ही होगा वन मिलियन यानी दस लाख से भी ज़्यादा लोग यहाँ से यानी यूक्रेन से पलायन कर चुके हैं, फैमिलीज मेंबर वो बाहर जाकर कंट्रीज में पता नहीं कहाँ पे आ, मतलब एक तरह शरणार्थी की तरह उन्हें यहाँ पर रहना पड़ता है। उन्हें वहाँ पर एक तरह से आप कह सकते हैं कि और रोजगार मिलने में भी बहुत ही ज़्यादा कठिनाई होती है। और एक बार आप अपना घर छोड़कर किसी दूसरी कंट्रीज़ में जा रहे हैं, वो भी शरणार्थी की जगह तरह, तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि कितनी ख़राब स्थिति यहाँ पर हो जाती है। तो ऑब्वियसली ये सारी की सारी चीज़ें देखकर जो है दिल दहल उठता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम वाली बात यह है कि जिस तरह से RUSSIA को देखिए, अगर यहाँ पर आंखों से देखा जाए, जो आंखों देखी है उसके अकॉर्डिंग तो RUSSIA इसमें सबसे बड़ा विलन है। लेकिन कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं कि नाटो ने पहले यूक्रेन को उकसाया, यूक्रेन को उकसाने के बाद जब यूक्रेन पर आक्रमण हुआ तो सारे के सारे नाटो के जो कंट्रीज हैं वो पीछे हट गए, यानी यूक्रेन का साथ उन्होंने नहीं दिया। कहीं ना कहीं नाटो इस बात को जानता था कि यूक्रेन में अगर नाटो सम्मिलित करने की बात करता है यूक्रेन को, तो RUSSIA ऐसा नहीं होने देगा, क्योंकि अगर RUSSIA ऐसा होने देगा तो पूरी दुनिया को पता था कि RUSSIA पर तो एक बड़ा खतरा मंडरा जाएगा। तो दोस्तों इतना तो समझदार हर कोई बंदा होता है, नाटो कहीं ना कहीं इस बात को तो जानता था कि किसी भी कीमत पर यूक्रेन को RUSSIA जो है वो नाटो में सम्मिलित नहीं होने देगा। तो इसका सीधा सीधा मतलब तो यही निकल कर आता है कि नाटो के मन में पहले से दो बातें थी। नंबर वन बात यह थी कि किसी वजह से अगर तुक्का लग जाता है और यूक्रेन नाटो में इंक्लूड हो जाता है तो उसका तो नाटो कंट्रीज को एक बहुत ही बड़ा फायदा होगा ही होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ से एक बड़ी मात्रा में जो तेल वगैरह के भंडार हैं और जो गैस वगैरह के भंडार हैं यूक्रेन से निकलते हुए जाते हैं। उसके बाद RUSSIA पर प्रेशर बनाकर इन सभी सामानों को RUSSIA से बहुत ही सस्ते दामों पर खरीदा जा सकता था और उसके बाद ये कंट्रीज यहाँ से खरीद कर सस्ते दामों पर, महंगे दामों पर दूसरे कंट्रीज को बेच सकते थे। लेकिन इसके साथ साथ ये भी पता था नाटो को, अमेरिका को, कि अगर किसी वजह से यूक्रेन को नाटो में सम्मिलित नहीं किया जाता था, जैसा कि उन्हें पूरी पूरी उम्मीद थी कि RUSSIA इस चीज़ से नाटो पर यूक्रेन पर आक्रमण कर देगा, तो उन्हें पता है कि इस चीज़ से दो ही देशों का नुकसान होगा। इस चीज़ से दो कौन से देश हैं जिनका नुकसान होगा, एक तो यूक्रेन का नुकसान होगा और एक RUSSIA का नुकसान होगा, जो कि युद्ध में तबाही होती है, दो कंट्रीज का ही नुकसान होता है। यानी दोस्तों ये दोनों कंट्रीज युद्ध में उलझ जाएंगे। उसके बाद अमेरिका को क्या फ़ायदा होगा, अमेरिका के भी अपने गैस और तेल के बहुत बड़े भंडार हैं, वो भी अपनी बड़ी बड़ी कंपनीज वहाँ पर इस्टेब्लिश करना चाहता है गैस की और तेल के भंडारों की, और दूसरे कंट्रीज में उसे एक्सपोर्ट करना चाहता है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम क्या हो रही थी, जब RUSSIA से सस्ते दामों पर ये सारी चीज़ें मिल जा रही थी तो दोस्तों अमेरिका में ये चीज़ें थोड़ी सी महंगी पड़ती थी और अमेरिका से महंगे दामों पर कोई इन चीज़ों को खरीदने के लिए तैयार नहीं था। यानी दोस्तों अब क्योंकि यहाँ पर युद्ध हो गया, अब RUSSIA और यूक्रेन की यहाँ पर प्रॉब्लम बन गई कि जल्दी से उतनी बड़ी मात्रा में ये गैस और तेल का एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे जितनी मात्रा में कर रहे थे। इस बीच अमेरिका को समय मिल जाएगा और अमेरिका की जो तेल और गैस की कंपनीज हैं वो फल फूल जाएंगी और उसके बाद यहाँ पर अमेरिका का दबदबा हो जाएगा इस मार्केट में पूरी दुनिया में, और इस चीज़ से जो अमेरिका को है वो एक बहुत ही बड़ा फायदा यहाँ पर होने वाला है। यानी दोस्तों कहीं ना कहीं नाटो कंट्रीज ये सोचे बैठे थे कि अगर RUSSIA और यूक्रेन का युद्ध होता है तो इससे यूक्रेन RUSSIA की जो इकोनॉमी को है वो बहुत बड़ा लॉस होगा और एक जो टक्कर की महापावर है वो कहीं ना कहीं कमजोर होगी इस युद्ध की वजह से, और दोस्तों उस चीज़ का जो फायदा है वो नाटो कंट्रीज यहाँ पर उठा लेगी। यानी एक सोची समझी साजिश लग रही है, यानी कहीं ना कहीं ये दिख रहा है कि देखने में तो विलन जो है उसकी तो मजबूरी है, क्योंकि दोस्तों देश की सिक्योरिटी सबसे पहले आती है और बाकी किसी चीज कोई भी चीज़ जो है वो बाद में आती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो विलन है वो कोई और ही यहाँ पर दिखता हुआ दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों यूक्रेन के साथ खुलकर क्यों नहीं आए? अब यूक्रेन के साथ खुलकर ये इसलिए नहीं आए क्योंकि नंबर वन तो इन्हें पहले ही पता था कि यूक्रेन पर आक्रमण किया जाएगा, RUSSIA UKRAINE पर आक्रमण कर देगा और उसके बाद ये दोनों कंट्रीज जो हैं इनकी इकोनॉमी इस चीज़ से तबाह हो जाएगी, इस युद्ध का बहुत ही बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। साथ ही दोस्तों इस चीज़ से RUSSIA की जो कंडीशन है वो पूरे वर्ल्ड में थोड़ी सी इसकी रेपुटेशन जो है खराब होगी, उस चीज़ का यानी पॉलिटिकल रिलेशंस में अमेरिका को इस चीज़ का एक बड़ा फायदा मिल सकता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम सभी को पता है कि एक कंट्रीज को अगर बिल्कुल पूरी तरह से मजबूर कर दिया जाए, जैसे, जैसे RUSSIA है, RUSSIA एक परमाणु संपन्न कंट्री है और इस परमाणु संपन्न कंट्री पर अगर यूक्रेन के साथ मिलकर नाटो कंट्रीज अटैक करते हैं तो दोस्तों RUSSIA के साथ केवल एक ही ऑप्शन बचता है फिर, यानी जब कोई कंट्री अपनी बर्बादी होता हुआ देखता है तो उस कंट्री के पास केवल अगर वो परमाणु संपन्न देश है तो उसके पास एक ही, और एक ही सॉल्यूशन बन, ब, ब, बचता है कि वो वहां पर परमाणु युद्ध को छेड़ दिया। ऐसा हुआ था अमेरिका के साथ भी 1942 के आसपास शायद, जब हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए गए थे। उसका मुख्य कारण यही था कि उस समय पर जापान की जो सेनाएं थे वो बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ रही थी, वो अमेरिका जैसे कंट्री में बहुत ही भारी तबाही मचा रही थी। तो दोस्तों अमेरिका को विवश होकर जापान के हिरोशिमा और नागासाकी शहर पर परमाणु बम गिराने पड़े थे, जिसके बाद ये WORLD WAR कहीं जाकर बंद हुआ था, क्योंकि ये दुनिया की सबसे बड़ी तबाही आज तक की मानी जाती है। तो कोई कंट्री जब विवश हो जाता है ना, जब उसे चारों तरफ से घेर लिया जाता है, लेकिन उसके बाद कोई ऐसा सामान होता है जिससे वो अपने देश की रेपुटेशन को मचा, बना, ब-, बचा सकता है, भले ही पूरी दुनिया में कितनी बड़ी तबाही क्यों ना खड़ी कर दे, तब कुछ इस तरह, इस तरह की कंडीशंस बन सकती हैं। इसलिए दोस्तों अगर यूक्रेन के साथ यहाँ पर नाटो कंट्रीज जाते तो WORLD WAR का एक बड़ा खतरा पैदा हो जाता है। यहाँ तक कि जो यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं हाल फिलहाल में नाटो की कंट्री, नाटो कंट्रीज से ये लगातार अपील कर रहे हैं कि यूक्रेन का वो साथ दे, और यहाँ तक कि उन्होंने हाल फिलहाल में एक अपील की थी कि यूक्रेन को नो फ्लाई जोन बना दिया जाए। यहाँ तक भी नाटो अब यूक्रेन का साथ बिल्कुल भी नहीं दे रहा है। यहाँ तक कि जो हथियार वगैरह देने का पहले वादा कर रहे थे अलग अलग कंट्रीज यूक्रेन को, अब तो वो भी पीछे हट गए थे, वो हट गए हैं और यूक्रेन कहीं ना कहीं अब पूरी तरह से अकेला पड़ चुका है। यानी पहले यूक्रेन को यहाँ पर फंसा गया, उसके बाद अकेला छोड़ दिया गया, क्योंकि उन कंट्रीज को पहले ही पता था कि यूक्रेन का साथ वो नहीं दे पाएंगे। लेकिन इस चीज़ से उनकी जो इकोनॉमी है वो कहीं ना कहीं ग्रो होगी और RUSSIA जो है एक महापावर जो है दुनिया की, उसे इस युद्ध से कहीं ना कहीं एक भारी नुकसान हो सकता है और यूक्रेन जो है उसे तो यहाँ पर युद्ध होगा ही। अब आपको समझ आ रहा होगा कि असली विलन इस युद्ध का कोई और है, ना कि दोस्तों यहाँ पर RUSSIA है। RUSSIA की मजबूरी थी कि वो यूक्रेन पर आक्रमण करता। अब दोस्तों सवाल ये उठता है, बहुत सारे लोग जैसा कि कह रहे हैं कि जो इंडिया है वो इस समय पर किसके साथ जाए। तो दोस्तों एक बात का हमें सभी को बहुत ही अच्छे से ख्याल रखना होगा कि RUSSIA जो है उसने 1965 के वार में भी हमारा साथ दिया था, 1971 के वार में भी हमारा साथ दिया था। RUSSIA ने हमें बैलिस्टिक मिसाइल्स भी दी हैं, ब्रह्मोस, एंड दोस्तों यहाँ पर ब्रह्मोस के अलावा एस फोर हंड्रेड जैसी बैलिस्टिक मिसाइल RUSSIA ने हमें प्राप्त की है, दी है। अभी भी जो भारत के 70 से 80 परसेंट आर्मी के इक्विपमेंट हैं वो RUSSIA से ही इंपोर्ट किए जाते हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ ही कई बार RUSSIA बहुत ही बड़ी बड़ी चीज़ों में, खासतौर से इसरो वगैरह में भी अगर देखा जाए उस चीज़ में भी कई बार RUSSIA टेक्नोलॉजीज वगैरह में भी हमारा साथ देता है। यानी दोस्तों बिल्कुल भी किसी भी कंडीशन में इंडिया RUSSIA को नहीं छोड़ सकता। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह आती है कि क्या यहाँ पर यूक्रेन यानी अमेरिका को छोड़ सकता है। यूक्रेन यानी अमेरिका, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अमेरिका इस समय पर कहीं ना कहीं यूक्रेन के साथ है, लेकिन दोस्तों उसकी जो पॉलिटिकल चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा स्ट्रोंग है। तो दोस्तों अमेरिका का साथ इसलिए इंडिया नहीं छोड़ सकता है क्योंकि भारत में जो सर्विस सेक्टर है वो बहुत हद तक अमेरिका पर भी डिपेंड करता है। भारत में जो आईटी सेक्टर वगैरह है उसकी बहुत सारी चीज़ें एक्सपोर्ट की जाती हैं अमेरिका जैसी कंट्री में। बहुत सारे लोग इंडिया से अमेरिका में जॉब करने जाते हैं, वहाँ पर रह रहे हैं। तो दोस्तों किसी भी कंडीशन में अमेरिका से भी यहाँ पर अपने रिलेशन नहीं खराब किए जा सकते हैं। यानी दोस्तों इस समय पर इंडिया के सामने जो ऑप्शन है हम सभी को पता है कि दोनों कंट्रीज के साथ मिलकर ही एक अच्छे पॉलिटिकल रिलेशन इस्टेब्लिश करें और सरकार हमारी बखूबी उस काम को यहाँ पर कर रही है, क्योंकि हम इस चीज़ को जानते हैं कि हम ना तो अपने RUSSIA से संबंध खराब कर सकते हैं और ना ही हम अमेरिका से अपने संबंध यहाँ पर ख़राब कर सकते हैं। तो दोस्तों ये पूरे का पूरा कंक्लूजन है। यानी दोस्तों कहीं ना कहीं RUSSIA जिसे हम जिम्मेदार ठहरा रहे हैं इस युद्ध के लिए, उसमें अकेला RUSSIA ना होकर यूक्रेन की तो एक बहुत ही बड़ी भूमिका है। भले ही इस समय पर यूक्रेन में तबाही है, लेकिन दोस्तों यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि उनमें इतना दिमाग नहीं था कि वो इस चीज़ को समझ पाते कि यहाँ पर यूक्रेन फंस जाएगा और इस समय पर फंस चुका है। अभी भी यूक्रेन के पास मेरे ख्याल से सबसे अच्छा ऑप्शन यही है कि वो <clears throat> RUSSIA के सामने अपने घुटने यहाँ पर टेक देता और RUSSIA की मांगों को मान लेता। तो ये तबाही का मंजर वहाँ पर खत्म हो सकता था, क्योंकि यूक्रेन को इस बात का पता है कि अब नाटो जैसे कंट्रीज बिल्कुल भी RUSSIA यूक्रेन के सामने साथ नहीं आने वाले हैं और ऑब्वियसली RUSSIA की जो आर्मी है उसका मुकाबला लंबे समय तक तो यूक्रेन नहीं कर सकता है। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं यूक्रेन की बेवकूफ़ी है कि वो अभी भी वहाँ पर टिका हुआ है, अपनी जीत पर अड़ा हुआ है। और दोस्तों RUSSIA इस मामले में रुकने वाला नहीं है, क्योंकि इस समय पर अगर RUSSIA रुकता है तो दोस्तों आने वाले समय में RUSSIA को खून के आंसू रोने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों क्योंकि सिक्योरिटी का सवाल है किसी भी कंट्रीज की। अब दोस्तों यहाँ पर बात आती है, अब मैंने यहाँ पर बात की, अब सवाल ये उठता है कि क्रिप्टो के प्राइस पर इस चीज का क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। यानी दोस्तों ये जो वार है, क्या क्रिप्टो का प्राइस इससे क्रैश क्रैश होने वाला है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर ये वार WORLD WAR में नहीं कन्वर्ट होता है, बहुत लंबे समय में कई बार हो भी जाता है, लेकिन दोस्तों अगर ये वार WORLD WAR में नहीं कन्वर्ट होता है तो दोस्तों इस वार से बिटकॉइन और cryptocurrencies के प्राइस पर निगेटिव नहीं बल्कि पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि बहुत सारे जो लोग हैं इस समय पर सोचने के लिए विवश हैं कि जब कोई युद्ध होता है तो उस समय पर अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी है, यानी युद्ध है और एक पर्टिकुलर कंट्री पर अटैक हो गया, उसमें आपके पास कोई प्रॉपर्टी है, वो प्रॉपर्टी भी छोड़कर कई बार भागनी पड़ती है। जैसा कि यूक्रेन के बाद में वो युद्ध में देखा जा रहा है, अगर आपके पास बैंक बैलेंस है तो बैंक खाते आपके सीज कर दिए जाते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट को पैसे की ज़रूरत होती है और उस पैसे का यूज़ गवर्नमेंट कर लेती है। लेकिन दोस्तों क्रिप्टो यानी डिसेंट्रलाइज वैलेट्स एकमात्र ऐसा साधन है जिसमें अगर आप किसी भी कंट्रीज में जाएंगे या आपके पास अगर क्रिप्टो पड़ी हुई है तो दोस्तों वो क्रिप्टो आपकी ही रहेगी। अगर आप किसी दूसरे देश में पलायन भी करेंगे और आपके वैलेट में अगर क्रिप्टो पड़ी हुई है तो उसके दूसरे कंट्रीज में जाकर भी वो क्रिप्टो सेल करने के बाद आप वहां पर अच्छा जीवन यापन कर सकते हैं। यानी लोग कहीं ना कहीं पॉजिटिव हो रहे हैं इस युद्ध की वजह से क्रिप्टो के प्रति। और दोस्तों क्रिप्टो का आने वाले समय में जो प्राइस है इस युद्ध की वजह से घटेगा तो बिल्कुल भी नहीं, कहीं ना कहीं बढ़ेगा ही। साथ ही दोस्तों चलिए मैं आपको बता दूं, अगर इस समय पर आपको Binance जो कि दुनिया की सबसे बड़ी एक्सचेंज है उसकी एक बेहतरीन टेक्नोलॉजी binance auto trading का यूज करके एक जबरदस्त अर्निंग आने वाले समय में करनी है तो दोस्तों इस बेहतरीन टेक्नोलॉजीज का यूज करके यानी binance auto trading की टेक्नोलॉजीज का यूज करके डेली बेसिस पर आप हजारों डॉलर की अर्निंग कर सकते हैं, बहुत ही छोटे मोटे इन्वेस्टमेंट से शुरू करके। जैसा कि जिन लोगों ने आज से 10 से 12 महीने पहले या 8 से 9 महीने पहले शुरू किया था हंड्रेड डॉलर या वन हंड्रेड ट्वेंटी डॉलर के इन्वेस्टमेंट से, उनकी डेली बेसिस पर अर्निंग आप देख सकते हैं। अगस्त के लास्ट तक पहुंचते पहुंचते इन लोगों की अर्निंग चार हज़ार से छह हज़ार डॉलर डेली बेसिस तक हो चुकी थी। वहीं पर जुलाई में ये अर्निंग तीन हज़ार से चार हज़ार डॉलर डेली बेसिस के आसपास थी। वहीं पर दोस्तों अगस्त के लास्ट वीक में ये अर्निंग आठ हज़ार डॉलर प्लस डेली बेसिस तक हो चुकी थी। दोस्तों सितंबर ये earning fourteen thousand dollar daily basis तक, सितंबर के सेकंड वीक में ये अर्निंग दोस्तों नाइनटीन थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर डेली बेसिस तक, और दोस्तों वहीं पर अक्टूबर में टेन थाउजेंड डॉलर से ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर के बीच, नवंबर में और भी ज़्यादा जबरदस्त। और दोस्तों ये एक पर्टिकुलर की अर्निंग नहीं है बल्कि अलग अलग लोगों की अर्निंग, यानी बहुत सारे लोग इस नई टेक्नोलॉजीज का यूज़ करके crypto currencies में एक ज़बरदस्त अर्निंग कर रहे हैं। आपको भी अगर दोस्तों इस बेहतरीन टेक्नोलॉजीज का यूज़ करके crypto currencies में एक ज़बरदस्त अर्निंग करनी है तो मैं आपको बता दूं, इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Telegram Channel का लिंक दे दिया है। इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, वो ज्वाइन करें। Telegram Channel के लिंक को ज्वाइन करने के बाद वहां पर आपको लेटेस्ट मैसेज मिल जाएगा sign up with Binance auto trading. और दोस्तों वो जो लिंक होगा उस लिंक पर क्लिक करके Signup कर लीजिएगा। Binance Auto Trading के साथ Signup करने के बाद इस मैसेज के ऊपर की तरफ आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें पूरी डिटेल दी गई है कि इसे एक्टिवेट कैसे करना है और काम कैसे करेगा। वीडियो देखने के बाद इसे एक्टिवेट कर लें और यहाँ से आपकी Binance Auto Trading की जर्नी शुरू होगी जिसमें डेली बेसिस पर काफी अच्छी अर्निंग आप कर सकते हैं। साथ ही इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में वजीर एक्शन Binance का लिंक भी मैंने दे दिया, इन दोनों पर भी Signup कर लें। लॉन्ग टर्म में अगर crypto currencies से आपको एक अच्छी अर्निंग करनी है। Thank you दोस्तों, ऑल the very best. Channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। लेटेस्ट क्रिप्टो अपडेट्स पाते रहने के लिए थैंक यू.